अगर मैं आपको बोलूं कि Power BI के एक प्लॉट को जैसे आप विजुअलाइज कर रहे हैं, उस विजुअलाइजेशन का डेटा एज इट इज़ जिससे वो प्लॉट बनाया आप सेव कर सकते हैं CSV के अंदर, तो माने बाबा तेरा ही कमाल है। चलें स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आपके सामने आ रहा होगा, यहाँ पे ये हमने प्लॉट बनाया था एक, ठीक है। जैसे ये प्लॉट हमने बनाया था तो यहाँ पे हमने देखा कि हमने डिफरेंट किस्म का डेटा यहाँ पे सिलेक्ट करके प्लॉट बना लिया था पिछले लेक्चर के अंदर। अब हम क्या करते हैं, इस प्लॉट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे राइट साइड के ऊपर फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं। फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा नीचे जाने के बाद यहाँ पे डेटा लेबल्स आ रहे होंगे। मैं डेटा लेबल्स पे क्लिक करता हूँ तो ये सारे के सारे डेटा यहाँ पे शो हो जाता है। And now you can see कि यहाँ पे सारे के सारे डेटा शो हो गया। But what if I want to actually save this data into a CSV file जिससे ये प्लॉट मिलके बना है। ऑब्वियसली मेरे पास ओरिजिनल डेटा पड़ा है यहाँ पे, लेकिन ये डेटा इतना बड़ा है that need to be summarise, या इसमें कैलकुलेशन करनी बहुत ज़रूरी है। तो जब हम कोई भी प्लॉट बनाते हैं तो इसके पीछे बैक एंड पे कैलकुलेशन ऑटोमेटिकली हो रही होती है। Then how can I save this data? तो उसके लिए अब अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे थ्री डॉट्स पे, तो आपको थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगी। थ्री डॉट्स पे क्लिक करेंगे किसी भी प्लॉट के, export data पे क्लिक करेंगे, और अगर आप export data पे क्लिक करते हैं तब भी आपका डेटा एक्सपोर्ट हो जाएगा। But first we will see show as table. तो जैसे मैं शो एज टेबल पे क्लिक करता हूँ, you will see कि यहाँ पे हमारे पास पूरे का पूरा टेबल आ गया, cut, ideal, premium, very good, good, fair, और ये सारे के सारा टेबल मेरे पास आ चुका है। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि ये टेबल जो आपके पास आ गया, this is just a visualization, you can also see that visualization here. लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं बैक एंड पे जाऊँ, यहाँ पे जाने के बाद मैं export data पे क्लिक करूँ। export data पे जैसे मैं क्लिक करूंगा, you will see कि हमारे पास Power BI के यहाँ पे sum of price by cut and colour, ये इस तरीके से आपके पास एक ऑप्शन आ जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ समथिंग लाइक दिस। मैं इसको CSV में सेव कर सकता हूँ और जैसे मैं CSV में सेव करूंगा ये this data will be saved as CSV। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये CSV के अंदर सेव हो गया? आपने उसी फोल्डर के अंदर जाना है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे sum of price by cut and colour पड़ा हुआ है। मैं राइट क्लिक करके इसको एक्सेल में ओपन करता हूँ, या आप किसी भी CSV एडिटर के अंदर इसे ओपन कर सकते हैं। मैंने जैसे इसको ओपन किया, you will see that, sorry, तो यहाँ पे ये मेरे पास डेटा इस तरीके से ओपन हो जाएगा and I can actually see this data set like this. मैं यहाँ पे कंट्रोल करके इसको जूम इन कर सकता हूँ और इस डेटा को देख सकता हूँ। तो ये मेरे पास समराइज डेटा है, यानी कि सम ऑफ प्राइस है ईच कैटेगरी की, आइडियल और कलर जब जी है तो उसकी प्राइस आ गई, प्रीमियम की आ गई, आइडियल की आ गई, एंड then premium की एच कैटेगरी में आ गई, सो एंड सो फोर्थ। आप इसको आर, पाइथन या डिफरेंट अदर प्रोग्रामर्स में, प्रोग्राम्स के अंदर सेव भी कर सकते हैं और इसको एज ए टेबल भी अपने पास शो करवा सकते हैं। मैं इसको बंद करता हूँ यहाँ से, डोंट सेव पे क्लिक कर देता हूँ because I don't want to save this any more. But on the other side अगर मैं चाहता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ मेरे पास इस कैटेगरी का डेटा है, तो मैं राइट क्लिक करके इसको show data point as table भी कर सकता हूँ, शो एज टेबल भी कर सकता हूँ, and then I can see कि यहाँ पे क्या चल रहा है। मैं अगर show data point as table करूंगा तो ये मेरे पास इस डेटा पॉइंट का एज ए टेबल जो हमने सेव किया था वो सारे का सारा भी आ जाएगा। एंड you will see कि यहाँ पे प्रीमियम का पॉइंट बेस्ड डेटा आ गया, यानी कि जितनी भी वैल्यूज प्रीमियम की थी वो सारी की सारी पॉइंट बेस्ड आ गई हैं। ऑन दी अदर साइड अगर मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे क्लिक करूँ इस सॉरी कलर को, तो इसमें मैं राइट क्लिक करने के बाद अगर मैं इसको शो एज टेबल करूंगा तो it will show me as table again, जैसे हमने पहले किया था। और आप देख रहे हैं कि सारे का सारा डेटा मेरे पास आ रहा है, नॉट ओनली वन थिंग। तो इसकी वजह क्या है, क्योंकि हमने इंक्लूड या एक्सक्लूड नहीं किया। मैं इसको इंक्लूड करता हूँ and now you will see this data. अगर मैं राइट क्लिक करके इसको शो एज टेबल करूंगा तो मेरे पास सिर्फ आईडीएल की वैल्यू आएगी। This is one of the things. लेकिन मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे जो मेरे पास सारे का सारा डेटा है, इसकी बजाय मेरे पास सिर्फ और सिर्फ ये पर्पल कलर का डेटा है, इसको मैं इंक्लूड करता हूँ। इंक्लूड करने के बाद मैं यहाँ से एक्सपोर्ट डेटा पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे sum of price by cut and colour मैं इसको वन कर देता हूँ, साथ में इसको सेव करता हूँ। सेव करने के बाद उस फोल्डर के अंदर मैं वापस जाता हूँ। वापस जाने के बाद इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन करने की कोशिश करता हूँ। You will see only one number. Reason क्या है, क्योंकि हमने इंक्लूड एंड एक्सक्लूड किया था। इसका मतलब ये है कि जितना भी डेटा यहाँ पे आता है that is visualization dependent and that's the beauty of Power BI. आप इस तरीके से अपना किसी भी किस्म का डेटा जो है उसे एक्सपोर्ट कर सकते हैं and then you can actually see that data in your paper report या कहीं पे भी उसको पेस्ट करके अपने टेबल्स बना सकते हैं। यहाँ तक समझ आ गई है। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि power bi सीख लें। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरे का पूरा कोर्स टोटली फ्री में आपके सामने हाजिर है। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं।